पैला फॉंगस का मामला मिला है ब्लाक फॉंगस के बाद वाइट फॉंगस का केस मिलने से हड़कम मच क्या है सतर साल के बुजूर्ग में वाइट फंगस का संप्रमर मिला है तो अब ब्लैक फंगस के कहर के बाद जब बाइट फंगस का पहला मामला सामने आया है तो हरकम तो मच किया है क्योंकि पहले ही ब्लैक फंगस महामारी का रूप ले चुका है और अब वाइट वंगस की तस तक एक बाद फिर से चिंता बढ़ा रही है मव में मिला है यूपी का पहला वाइट वंगस केस 70 साल का एक बुज़ूर्ग जुसे वाइट वंगस वाई तो आपको बता दें कि बुज़ूर्ग को फिलाल वारणसी में एडमिट है क्या कूफ अब बेट मिल रही है वहां से सीधा रूप करेंगे मेरे सभय जोगी नितीश मेरे साथ जुडगे है वारण हसी से नितीश क्या कुछ अब देट है कैसा स्वास से बुजूर का क्या जानकारी मिल पा रही है जानकारी मिल पा रही है जानकारी मिल पा रही है जानकारी का इलाज कर रहे है तो लंका शेत्र के मरीज एडमिट है और लंका शेत्र से इतका इलाज किया जा रहा है शुक्री आपका तमाम जानकारी के नितीश तो देखे ब्लैक फंगस के बाद वाइट फंगस की दस्ता की वाइट फंगस भी उतना ही खतरनाक है जितना की ब्लैक फंगस सतर साल के बुजर्ग जो कि दिली से कोरोना का इलाज करने के बाद लोटे हैं इलाज करवाने के बाद लोटे हैं माउ के रहने वाले हैं और इस वक्त हमारे साथ डॉक्टर क्षितित जुड़ गए हैं जो कि खुद बुजर्ग का इलाज कर रहे हैं पर सवाल मेरा आपसे है कि कितना खतरनाक है वाइट पंगस और किस तरीके से इलाज किया जा रहे हैं बुजर्ग का जी ये कोई वैसे तो ये कोई ऐसी बिमारी नहीं है जो हमने पहली बार देखिए पहले भी कोई डरा के पहले भी ऐसे कड़ा कड़ा ऐसे केसे आते थे लेकिन कोई डरा में चुकि आइस्टियो एडमिशन बहुत जादा बढ़ गए हैं इसका रिस्क पहले की अपेक्शा थोड़ा जादा है और जिन मरीजों में लंबे समय से स्टिरोइड थरेपी मिलती है और इनके शुगर्स वगएरा अन-कंटोर्ड रहते हैं तो वो इसके रिस्क पे थोड़ा पहले की अपेक्शा अबजादा है यह जो मरीज मेरे पास आये तो इनकी एक आंख में रॉष्णी पिछले एक हफते सी कम होरी लगाता है और जाच करने पे ऐसा पिक्चर दिखाई दिया कि आखों के अंदर इनके फंगस का इंक्रेक्शन है तो इनकी सहमती से हैसे हमने इनकी आंख से एक सैंपल लिया और ज इसमें वो माइक्रोस्कोपी और कल्चर दोनों में ही वाइट फंगस का इंक्रेक्शन कंफर्म हुआ है अगर उन्हें सिंटम्स हो रहे हैं तो देखिए अब इसका कोई एक सिंगल सिंटम नहीं है क्योंकि ये ब्लट के थूँ अगर किसी मरीजों में ब्लट के थूँ अगर उतर जाए तो अलग-अलग अंगों को प्रभावित कर पड़ता है जैसे कि सेफडे, रिदे, आंख और इक्रादी तो अगर जो मरीज बिमार के लिए हाई रिक्स पे हैं उनको बस अपने डॉक्टर के रेगुलर फॉल उप में रहना चाहिए और कोई भी अन्यूजल सिंटम होने पर डॉक्टर की सला लेनी चाहिए बहुत इससे बहुत डरने की जरुवत नहीं है बहुत ही रियर बिमारी जो आप अन्यूजल सिंट से दवाएं दी गई हैं तो ऐसे मरीज को हार्ट में इंफेक्शन होने का खत्रा है तो दिल की धड़कन चेंज होना खबरहात आना इस तरह के सिंटम्स और आने पर तुरन डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए उसके अलावा जैसा के से मेरे पास आया है उनकी आखों में इसे कोई घबराने वाली बात नहीं है पैनिक होनी के जरुवत नहीं डॉक्टर से कंसर्ट करें वो मरीज जो कि अभी कोरोना से ठीक होकर आया है जो कि आई-चिउ से निकल कर आया है उन्हें किन खास बातों का ध्यान दिखनी की जरुवत है दॉक्टर जी उनको अपना प खान पान कर ध्यान रखना है और तो इसमें कोई विशेश परिशानी की कोई ऐसी बात मिए है क्योंकि पॉस्ट कुविड एरा पोस्ट कुविड रिकवरी में भी कई नहीं तरह के सिंटम से बिमारियां मिली शुक्री आपका हमारे साथ जूडने के लिए डॉक्टर ख्ष प्रदेश में कोरोना कर्फ्यू को एक बर फेर एक हफ्ते के लिए बढ़ा दिया गया है। प्रदेश में कोरोना कर्फ्यू में जीन नहीं देना चाहती है। प्रदेश में कोरोना कर्फ्यू अब लागू रहेगा। ये ज़रूरी से लिए है क्योंकि अब शेहरों के साथी साथ गाउं में भी इस संप्रमर ने दस्तक देती है। इस बेच रहत की बात ये है कि उत्तरप्रदेश में कोरोना के खिलाफ वैक्सिनेशन अभ्यान को तेज करने के लिए योगी सरकार ने वैक्सीन खरीद के लिए जो ग्लोबल टेंडर जारी किया था। उसकी म्याद को बढ़ा कर 31 माई तक कर दिया गया है। लेबोरेटी, कैडिला के अलावा एक दक्षन कोरियाई कम्पनी शामिल हो चुकी है। और चलिए अब आपको यूपी का कुरोना अपडेट भी दे देते हैं। जबकि 17,540 लोग डिस्चार्ज भी हुए हैं। प्रदेश में 24 घंटे में 226 कोविट पॉजिटिव की मौत हुई है। प्रदेश में अब तक कुल 18,988 कोविट पॉजिटिव की मौत हो चुकी है। टोटल आकड़ा है कोविट से हुई मौतों का। प्रदेश में कोरोना के कुल अक्टिव मरीजों की संख्या है अब 94,482 यानि एक लाग से कम हो गई है। लखनव में 24 घंटे में 291 केस सामने आए हैं जबकि 877 दिस्चार्ज हुए हैं। लखनव में बात करें तो 24 घंटे में 21 कुरोना पॉजिटिव की मौत हुई है और लखनव में अब पुल आक्टिव केस की संख्या है 6,032 देखिए एक तरफ केस में कमी ज़रूर आ रही है और दिस्चार्ज होने वाले लोग ज्यादा हैं। लेकिन अगर मौत का आंकड़ा देखें तो ये मौत का आंकड़ा कम होने का नाम नहीं ले रहा है जो कहीं न कहीं चिंता की बात है। और नोईडा के ब्लाक फंगस मरीजों के उपचार के लिए 70 डोज मेरट फेजी गई हैं लेकिन मरीजों को ये डोज प्राप्त करने के लिए लंबी कागजी का रवाई और आर्थिक संकट से गुजरना पड़ सकता है क्योंकि इन्हें पाना मरीजों के तीमारदारों के ल और लंबी कागजी प्रक्रिया से गुजरते हुए कम से कम 6-7 घंटे लग सकते हैं इन्जेक्शन मिलने में ऐसे मेना सिर्फ तीमारदार बलकी मरीज की दिकते भी बढ़ गई हैं हम इसलिए ये कह रहे हैं क्योंकि इन्जेक्शन की कीमत भी काफी ज्यादा है जिसे गरीब आदमी को चुकाने में दिक्कत होगी आपको बता दें कि इमल्सीफाइड इंजेक्शन 1500 रुपए और लाइफोसोमल एमफोस्ट्रिन भी इंजेक्शन 6000 रुपए में मिल रहा है जबकि डॉक्टर्स का कहना है कि ब्लैक फंगस का इलाज 6 महात तक भी चल सकता है यानी 6 महा कि इंजेक्शन लगाई जा सकते हैं अब अब अंदाजा लगाईए कि एक गरीब परिवार के लिए इंजेक्शन कितना महंगा हो सकता है ब्लैक फंगस को लेकर के जो डोज नौडा को चाहिए थी वो मेरट पहुंच चुकी है लगबक सतर डोज पहुंची है लेकिन वो डोज कैसे पीड़तों को मिलेगी इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ जो गौतम बुद्नगर के मुक्च किस्ता अधिकारी हैं दीपक औ करवाई है तो हमारे जो 21 लोग थे उसमें से आठ लोग टीक होके जा चुके हैं घर अपने बाकी जो लोग है उनको सभी को कहीं ना कहीं से ये ब्लैक फंगस की एंपोटेशन भी मिल लए थी ऐसा कोई इंसान ने जैसे नहीं मिल लए थी पहले से अब सरकार ने क्योंकि हम में अविलेबल करा दी गई है मेरट से मिलेगी है और हम लोग इनके रेफर करके आधारकार्ट इस्टो पैथलोजी की दिपोर्ट और पिस्किप्शन तीनों अपर ने देशक मेरट मंडल मेरट को रेफर करनें वहां से इनको एवलेबल हो जाएगी परचुर मातरा में जिनें भी जरूरत है वो उनसे संपर करें नड़ा से वीडियो जर्रिस्ट कुलवन सिंग के साथ बलराम पांडे एबिपी गंगा इधर मेरट में ब्लाक फंगस के मरीजों की संख्या बढ़कर 86 हो गई है जिसमें अब तक 6 लोगों की मौत हो चुकी है हाला कि संक्रमित मरीजों में कई मरीज बहारी जिलों के रहने वाले थे स्रियमों डॉक्तर अखलेश मौहन ने बताया ये दावा उन्होंने किया है कि संक्रमन से लोग तेजी के साथ उबर भी रहे हैं कई मरीज ऑपरेशन के बाद स्वस्थ होकर अपने घर वापस लोड़ चुके हैं। संक्रमन की मेडीशन की कमी को लेकर स्रियामू ने बताया कि शुरुवाती दौर में देश के हर से मेडीशन की कमी थी, लेकिन अब धीरे-धीरे आप बूरती सुचारों है। उदर अलीगड में ब्लाक फंगस के मामलों में धीरे-धीरे बढ़तरी हो रही है। पहले अलीगड में दो मामले ब्लाक फंगस के मिले थे, लेकिन अब मेडिकल कॉलेज में भी तीन ब्लाक फंगस के मामले सामने आए हैं। एक केस टपल क्षित्र में मिला है, इसमें जिले में ब्लाक फंगस के मामलों की संख्याथ 6 हो गई है। स्वास्त विभाग में ब्लाक फंगस के उप्चार के लिए 20 इंजेक्शन मेडिकल कॉलज को प्लब करा दिये हैं। ये इंजेक्शन रखनों से CMO कार्याल है अलीगर फेजे गए थे। तो चौदे को इनकी आग पर सुजन आई। तो चौदे के बाद याली दिन्जाल के ऑस्पेटियों डॉक्टर वालों ने ये का के इन्हें ब्लंक फंगस है तो ये में डिकल के लिए रेफर कर दिये। तो में डिकल में कितना देन होगे तुम्हां हुआ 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 है। तो यहां कैसी सुबदा में दिए है। उत्तर प्रदेश सरकार के प्रयासों का नतीजा है कि एक ऑक्सीजन एक्सप्रेस आगरा पहुँची है। 64 मेट्रिक चन ऑक्सीजन लेकर टाटा नगर से एक ट्रेन आगरा पहुँची है। यह आगरा के लिए दूसरी खेफ है इस से पहले उनिस तारीक आई थी आज बाइस तारीक को दुबारा आई है जितनी पहली बार आई थी सेम टुसेम उतना ही है और तुरंत इसको करके और सुकृत करेंगा एस्टेटर जहां इसकी gap मसूष करेंगी Vermont गासेबाद पुलिस ने कैसे गैंग का परदा फाश किया है जो मासूम बच्चों को उठाकर बेच दिया करता था ये गैंग गरीब परिवारों से भी मासूम बच्चे खरीद कर बेचा करता था इस गैंग को पुरे सिस्टम धंग से चलाया जा रहा था और कुल 14 लोग इसमें शामिल थे फिलाल पुलिस ने 11 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है हैरानी की बात तो ये है कि 11 में से 8 महिला हैं इनके कबसे से पुलिस ने 5 लाख परामत किये हैं जो बच्चे खरीदने में इस्तमाद हुए थे एस पी दिहात ने बताया कि इस पूरे मामले के खुलासे के लिए काई टीम का गठन किया गया और सबसे पहले मसूरी के रहने वाले वाहिद नाम के शक्स का नाम सामने आया उसके बाद पूरी कड़ी खुलती चली गई इसमें एक जोला चाप महिला डॉक्तर भी शामिल रही की से घर पर आया कि अस prosaf receator की अज़िए को ससे देखने के लिए कमड़ा वहां पर देखने के पड़ए हों पन्द्रा बच्चा थी अज़ित है की ज़िका ज़िए हैं में पूरा इक ग्रहों का पते चलना शुरू हुआ है so lesa इंपॉर्डेंट चीज़ में ये थी कि ये लोगों को टार्गेट करते थे जो की गरीब परिवार होते हैं उनके उन लोगों को लालस देके ये आपके बच्चा बिकवा देंगे इसक्रेसे उधर यूपी के गाउं में फैल रही कोरोना की कड़ी को तोड़ने के लिए गाउं गाउं में वैक्सिनेशन जांच और दवा वित्रन की अभियान को अमली जामा पहनाने के लिए अब आश्या कारेकरताओं ने मोर्चा संभाल लिया है मुरादबाद में इन दिनों आश्या कारेकरताओं गामीर इलाकों में जाकर ना सर्फ कोरोना टेस्टिंग और दवाई ही बाट रही हैं बलकि लोगों को वैक्सिन लगवाने और कोरोना जांच करवाने के लिए प्रोचाहिद भी कर रही हैं जिसका असर भी दिखने लगा है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को कोरोना की वैक्सिन लगाए जाए जिसके लिए बड़े पैमाने पर अभ्यान शुरू कर दिया गया है लेकिन कुछ जिम्मेदार अधिकारियों की उदासीनता की वजह से सरकार की इस मंचा पर पलीता लगता हुआ नसर आ रहा है बस् इस जाओं के लोगों का कहना है कि पिछले महिले उन्होंने कोरोना की वैक्सिन की पहली डोस तो लगवा ली लेकिन अब जब दूसरी डोस लगवाने के लिए वो लोग सेंटर पर पहुंचे तो यहां पर ताला लगा हुआ है अब ऐसे में ग्रामीर वैक्सिन लगवाने क के लिए भटक रहे हैं अब यहां तब से बना हुआ है सेंटर पर जिसिन किया कभी लगा कि नहीं लगा है अब हुआ है कि पर तारी को महिला हुआ है तो यह पोले रमजान के रग्जान के टाइम पर लगा है तो कब आपका फिर्ट नेक्स्ट को टेरा तारीक होता है थे आना फिर लगेगा तेरा तारीक को आये थे हां लेकिन आदमी तीन थे इसलिए का ना वे बोले दस आदमी कम से खम गुड़ी फोराच चाहिए तम इंडिसन खुले लेगा अब नहीं लगता है तो लोग कैसे व बीदर कोरोना के 293 नए मामले सामने आए हैं जब की कोरोना से 64 लोगों की मौत हुई है पिछले 24 घंटे में 8,164 मरीज आस्पताल से रिस्चार्ज हुए है अभी भी 17,919 लोगों की रिपोर्ट आना बागी है जिलिवार कोरोना की मामलों की अगर बात करें तो अलमोडा म में 211, बागेशोवर में 40, चमोली में 160, चमपावत में 89, दहरादून में 610, हरिद्वार में 465, ननिताल में 256, पौरी में 297, पिथारागड में 112, उदरपयाग में 133, तीहरी में 281, उधम सिंग नगर में 183, जब कि उत्तरकाशी में 58 नए मामले सामने आए हैं उत्राखण में ब्लाक फंगस की बढ़ते मामलों को देखते हुए, सरकार ने इसे महमारी घोशित कर दिया है, प्रदेश सरकार की तरफ से इसके आदेश जारी कर दिये गए हैं, स्वास से सचिफ पंकच कुमार की तरफ से आदेश जारी हुआ है, तरसल उत्राखण में ब सामले बढ़ रहे हैं लेकिन प्रदेश में ब्लाक फंगस के इंजेक्शन की कमी है। सीयम के निर्देश हैं कि ऐसे बच्चों का चिन्ही करण कर उन्हें जल्द से जल्द मदद मुहया कराई जाए। कोविट की तीसरी लहर के लिए तैयारियों को जल्द धरातल पर लागू किया जाए। सीयम ने कहा कि वर्तमान में कोविट के मामलों में कमी देखने को मिल रही है। फिर भी हमें पूरी तरह से साफधान रहना है। जरूरी मेडिकल किट और दवाओं की उपलब्धता हो। गाओं में क्वारिंटीन सेंटर चिन्नित कर उन्हें जरूरी सुविधाओं से युक्त किया जाए। हरिद्वार जिले में कोरोना के मामले कम नहीं हो रहे हैं। खासका गामीड इलाकों में कोरोना तेजी से फैल रहा है। शायद यही कोई भी ऐसा गाओं नहीं हैं जहां पर लोगों को जुखा मुखार खांसे की शुकायत नहीं। अभी तक तो सिर्फ गिनिती के लोगों नहीं टेस्टिंग कराई है। सब्सक्राइब बढ़ती है तो यहीं मानिये कोरोना कांकरा कहीं ज्यादा होगा हाला कि मंत्री दावा कर रहे हैं कि सरकार की दरफ से कोरोना की रोख थाम के लिए हर कोशिश की जा रही है इस से में हर गाओं के अंदर टैस्टिंग भी तेजी कर दी गई है और जो लोग कोश्टी में कलते हैं उनको घर में आइसोलेक करकर उनको वहां पर पूरा पैकिंग दिया जाता है सरकार की तरफ से अगर उसके बाजूद भी ठीक नहीं होते तो उनको जो भी उचित इस्तान है उनको श्पितलों में लाकर बर्ती क्या जाता है उनके स्वास्त की देख रेक की जाती है अब अब अब